Students, lesson number ten, magnetic fields due to electric current के आज के ये लेक्चर में हम देखने वाले हैं न्यूमेरिकल्स जो टेक्स्ट बुक में एक्सरसाइज में है वो देखने वाले हैं। क्वेश्चन नंबर टू से लेकर क्वेश्चन नंबर सिक्स तक ये सभी न्यूमेरिकल्स को देखेंगे। चलो स्टार्ट करते हैं। अब क्वेश्चन नंबर टू जो है, यहाँ से आपके न्यूमेरिकल स्टार्ट होते हैं, तो देखते हैं, पढ़ते हैं पहले इसको। A piece of straight wire has mass 20 gram. एक आपको यहाँ पे डायग्राम दिखाई दे रही है। तो जो पीस है स्ट्रेट वायर का, तो इसकी जो, इसका जो मा, इसकी जो मास है वो कितना है, इट इज़ 20 ग्राम। हम वन बाय वन डाटा भी लिख लेते हैं। M is equal to 20 gram है, मीन्स कन्वर्ट कर लेते हैं इसको 20 into ten raise to the power minus three K G. Okay, and length is, length 1 metre, length कितनी है 1 metre. So we get L is equal to 1 metre. It is believe it is to be levitated using a current of 1 ampere flowing through it. ठीक है, यानी एकदम से लेविटेटेड मीन्स एकदम से, ठीक है, तो 1 एम्पियर करंट वहाँ से उसमें से फ्लो होता है। तो Current की वैल्यू है I is equal to 1 ampere flowing through it and a perpendicular magnetic field B. अब आपको डायग्राम में दिखाई दे रहा है बी की वैल्यू, बी वहाँ यहाँ पे परपेंडिकुलर है और इन ए हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन। ओके, तो current I is equal to 1 ampere flow होता है, तो परपेंडिकुलर मैग्नेटिक फील्ड वहाँ पे क्रिएट होता है इन हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में। ठीक है, तो what must be the magnetic, what must be the magnitude of B. यहाँ पे मैग्नेटिक लिखा है, गलती से मैग्नीट्यूड चाहिए यहाँ पे। What must be the magnitude of B, B की मैग्नीट्यूड क्या है, यानी we have to find the value of B. Okay, तो इसके लिए अब हमको फॉर्मूला देखना पड़ेगा कि बी के, बी के फॉर्मूला में आपको जैसे लेंथ दी है और मास भी दिया है और करंट भी दिया है, तो what is the value of B, तो वो देखना पड़ेगा। तो आपको मालूम है कि force, magnetic force is always equal to the gravitational force at equilibrium condition. ठीक है, तो ये अगर हम इसको यूज़ करते हैं तो magnetic force F B, F B की वैल्यू क्या रहती है, it is equal to I L B. Okay, and gravitational force F की value, suppose gravitational means G, it is equal to M into G. तो at equilibrium condition, at equilibrium condition, equilibrium Condition we know that F B is equal to F G. F B की value F F G equal रहते हैं। सो, अब एफ बी का फॉर्मूला हमारे पास में है I L B और एफ जी का फॉर्मूला है एम इंटू जी। ओके, तो सबकी वैल्यूज़, ये वैल्यूज से हम बी को हम हमको मैग्नीट्यूड ऑफ बी निकालना है तो बी is equal to क्या आएगा, it is M G upon I into L. Okay, तो एम की वैल्यू हमारे पास में है twenty into ten raise to the power minus three, G की value nine point eight metre per second square रहती है, आपको मालूम है ये। I is given one metre है एंड वन एम्पियर है and L is also one metre. Okay, तो इसको अगर हम सॉल्व करते हैं तो we get one ninety six, यहाँ पे आपको मिलेगा one nine six multiplied by ten raise to the power minus three. So this is the value of, या आप बोल सकते हैं zero point one ninety six tesla. It is the magnitude of magnetic field. Okay, तो this is the value of magnitude of magnetic field B. Okay, ठीक है, तो इसको आप मेरे साथ ही करो या इसको आप उतार लीजिए। ठीक है, नेक्स्ट न्यूमेरिकल की तरफ जाते हैं। नेक्स्ट में हम देखेंगे नेक्स्ट न्यूमेरिकल, कैलकुलेट, देखो calculate the value of magnetic field. बहुत ही इजी है ये, यहाँ पे हमको मैग्नेटिक फील्ड की ही वैल्यू कैलकुलेट करनी है, यानी बी को ही कैलकुलेट करना है। At a distance of two centimetre, distance दिया है it is two centimetre. Suppose अब हम यहाँ पे डिस्टेंस यानी आर की वैल्यू है ये, it is equal to two centimetre from a very long straight wire. अब यहाँ पे जो मैग्नेटिक फील्ड की वैल्यू हमको निकालनी है तो एक लॉन्ग स्ट्रेट वायर कंसिडर की है carrying a current of five ampere, five ampere current है, तो डिस्टेंस कितना है, आर की वैल्यू कितनी है, आर की वैल्यू है टू सेंटीमीटर, तो हमको टू सेंटीमीटर पे what is the value of magnetic field इसको कैलकुलेट करना है। ठीक है, एंड गिवन है mu zero is equal to four pi ten raise to the power minus seven है ये, minus seven, ten raise to the power minus seven weber per A M. Okay, तो अब टू सेंटीमीटर है, इसको पहले तो हमको कन्वर्ट करना पड़ेगा, बहुत ईजी है ये, two into ten raise to the power minus two metre. Okay, और म्यू ज़ीरो की वैल्यू तो गिवन ही है four pi into ten raise to the power minus seven V weber per A M. Okay, तो मैग्नेटिक फील्ड की वैल्यू निकालनी पड़ेगी। Magnetic field, uh, in terms of mu zero, इसका फॉर्मूला आपको लर्न करना चाहिए। It is mu zero I upon two pi R. ठीक है, म्यू ज़ीरो की वैल्यू सब्सटीट्यूट करेंगे यहाँ पे, four pi into ten raise to the power minus seven. I की वैल्यू सब्सटीट्यूट कीजिए, I, I is, uh, I given है फाइव एम्पियर, तो इसको सब्सटीट्यूट करेंगे five, two pi is three point fourteen, okay, and R की वैल्यू है two into ten raise to the power minus two metre. अगर इसको हम सॉल्व करते हैं, यानी नीचे आपको फोर हो जाएगा, देखो यहाँ पे हमको फोर, अ, इंटू फाइव मीन्स यहाँ पे हमको ट्वेंटी मिल जाएगा, twenty pi, twenty multiplied by three point fourteen divided by two into two is four into three point fourteen. अब ten raise to the power minus seven और plus ten raise to the power minus two plus हो जाएगा ऊपर जाने के बाद में, तो it is equal to, it is ten raise to the power minus five. यहाँ पे हमको मिलेगा ten raise to the power minus five. तो three point fourteen, three point five, uh, fourteen cancel हो जाएंगे, फोर वन ज़ा फोर, फोर फाइव ज़ा twenty, so we get five into ten raise to the power minus five tesla. The value of magnetic field is five into ten raise to the power minus five tesla. Okay, तो, अ, बहुत ही इजी था ये। ओके, फोर नंबर का क्वेश्चन, क्वेश्चन को देखेंगे, क्वेश्चन नंबर फोर उसको देखेंगे। An electron is moving with a speed of 3 into 10 raised to the power minus 7 meter per second. अब इलेक्ट्रॉन मूव हो रहा है, उसकी स्पीड दी है, स्पीड कितनी है, v is equal to, speed is denoted by v, 3 into 10 raised to the power minus 7 meter per second. Okay, then पढ़ेंगे हम, पढ़ते पढ़ते गिवन लिखना, यानी आपको फॉर्मूला जो है वो इजीली रिकॉल हो जाता है। ठीक है, magnetic field of six into ten raise to the power minus four tesla perpendicular to its path. तो मैग्नेटिक फील्ड की वैल्यू कितनी है, B is equal to six into ten raise to the power minus four tesla.
कैसा है? परपेंडिकुलर है। What will be the radius of the path? क्या कैलकुलेट करना है आपको? रेडियस कैलकुलेट करना है। Radius of the path, it is denoted by R को हमको कैलकुलेट करना है, ठीक है। What will be the frequency and the energy in K E V, तो इलेक्ट्रॉन वोल्ट। तो क्या है, फ्रीक्वेंसी कितनी है, फ्रीक्वेंसी निकालनी है, सॉरी फ्रीक्वेंसी निकालनी है। तो frequency is denoted by N, N को निकालना है एंड एनर्जी को निकालना है, एनर्जी, ठीक है। एंड किस में निकालना है? के ई वी में निकालना है, ओके। तो ये हमको निकालना है। गिवन दिया है mass of electron ten raise to the power minus thirty one है, ये minus thirty one, and E is one point six into ten raise to the power minus nineteen coulomb charge on electron है ना, and one E V is equal to one point six into ten raise to the power minus nineteen joule, okay. तो firstly we have to calculate the radius, radius of the path. What is the value radius of the path का फॉर्मूला हमको रिकॉल करना है। रेडियस ऑफ पाथ क्या है इसका formula? It is equal to R is equal to M V upon Q into B, okay. तो आ, क्या है ये फॉर्मूला? तो R is equal to M V upon Q B. तो एम की वैल्यू हम सब्सटीट्यूट करेंगे। एम की वैल्यू गिवन है, it is nine into ten raise to the power minus thirty one. V की वैल्यू है three into ten raise to the power minus seven. Then Q की वैल्यू है, Q, Q is the charge on the electron, it is one point six into ten raise to the power minus nineteen, and B की वैल्यू गिवन है six into ten raise to the power minus four. तो इसको हम अब कैलकुलेट करेंगे। तो यहाँ पे ऊपर ट्वेंटी सेवन होता है into ten raise to the power minus thirty one minus seven is minus thirty eight divided by one point six into six is nine point six है ना, into ten raise to the power minus nineteen minus four it is ten raise to the power minus twenty three. अब इसको सॉल्व कर अगर हम करते हैं तो we get twenty seven upon nine point six, इसको सॉल्व करना है, ओके। तो इसकी वैल्यू आ जाएंगी, देखो it is equal to, इसको अगर सॉल्व करते हैं it is two point two point eight one two into, अब ये ऊपर सब हमने सॉल्व कर लिया सपोज इसको, तो it becomes minus nineteen minus four is minus twenty three और प्लस ट्वेंटी थ्री बन जाएगा ऊपर जाने के बाद में। ओके, तो प्लस ट्वेंटी थ्री और ऊपर है माइनस थर्टी एट, तो it becomes, इसको सब सॉल्व करने के बाद में it becomes ten raise to the power minus one. ये पूरा आंसर मैंने निकाला है, ये पूरा सॉल्व करने के बाद में it is equal to zero point two eight one two metre. This is the value of radius. इसको आप सॉल्व कीजिए। ये जो डेसिमल पॉइंट है ना, ये एडजस्ट किया है मैंने, तो आप करके देखिएगा ये सॉल्व इसका आंसर। ओके, तो this is the value of radius of the path. Then we have to calculate the frequency. तो frequency is denoted by, frequency it is denoted by N, N is equal to, उसका फॉर्मूला है हमारे पास में, it is Q B upon two pi M. This is the formula for frequency. तो क्यू की वैल्यू आपको मालूम है, it is charge on the electron one point six into ten raise to the power minus nineteen. B given है, it is B की वैल्यू देखिए गिवन है हमको six into ten raise to the power minus four. इसको लिखते हैं six into ten raise to the power minus four divided by two into three point one four into pi की, एम की वैल्यू है हमारे पास में गिवन है nine into ten raise to the power minus thirty one. तो ये लिखेंगे nine into ten raise to the power minus thirty one. Okay, इसको सॉल्व करेंगे वन पॉइंट सिक्स यहाँ पे होगा, और ये जो है टू थ्री ज़ा सिक्स, थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री टू ज़ा सिक्स, थ्री थ्री ज़ा नाइन, सॉरी थ्री थ्री ज़ा नाइन, वन पॉइंट सिक्स अपॉन रहता क्या है फिर three one, three point one four into three रहेगा, और ये ten raise to the power minus nineteen minus four and ten raise to the power minus thirty one. इसको अगर सॉल्व करते हैं तो it becomes ten raise to the power eight. So we get here sixteen point ninety seven multiplied by ten raise to the power six. इसको हम कैलकुलेट करने के बाद में हमको आंसर मिलता है ये क्या है फिर, this is the value in terms of hertz, value of frequency. Okay, पर अ, अगर हमको फ्रीक्वेंसी मेगा हर्ट्ज में निकालनी है तो यहाँ पे already ten raise to the power six है, तो इसको हम कन्वर्ट कर सकते हैं। That is here we write sixteen point ninety seven mega hertz. Okay, तो this is the value of frequency. Then we have to find the value of एनर्जी, अब तीसरा हमको निकालना है energy in kilo electron K electron volt. तो एनर्जी, एनर्जी की वैल्यू निकालेंगे, फॉर्मूला एनर्जी का क्या है। अब एनर्जी यानी कौन सी है, it is kinetic energy. Okay, तो kinetic energy for the electron is given by the formula half M V square. Okay, तो what is the value of M, it is given and it is, uh, nine into ten raise to the power nine into ten raise to the power minus thirty one multiplied by V की वैल्यू भी गिवन है। देखो वी की वैल्यू के नहीं सॉरी वी की वैल्यू गिवन यानी न्यूमेरिकल प्रॉब्लम में दिया है three into ten raise to the power minus seven, तो इसका स्क्वायर निकालना पड़ेगा हमको, three into ten raise to the power minus seven, three into ten raise to the power minus seven इसका स्क्वायर। ओके, तो ये आएगा हमारा जूल में। इट इज़ इक्वल टू, अब इसको हम अगर कैलकुलेट करते हैं तो दिस इज़ थ्री का स्क्वायर नाइन, नाइन इंटू ये नाइन, ये नाइन, थ्री का स्क्वायर नाइन होगा और ये नाइन यानी it is eighty one into ten raise to the power minus thirty one और ये minus seven into two, ten raise to the power minus seven into two यानी minus fourteen, ten raise to the power minus fourteen. Okay, and ये माइनस फोर्टीन हो गया, seven ten raise to the power minus है क्या, एक मिनट देख लेते हैं, three into ten raise to the power minus seven, yes correct, three raise to the power minus seven है, हाँ माइनस फोर्टीन अगर यहाँ पे है तो डिवाइडेड बाय टू इंटू, अब क्या बचा है, तो अब ये ईवी में है, इसको हम कन्वर्ट करना है और आपको दिया है गिवन में one E V is equal to one point six into ten raise to power minus nineteen joule. तो सॉरी ये जूल में है, इसको हमको कन्वर्ट करना है ईवी, तो हम इसको क्या करेंगे, divide by one point six into ten raise to power minus nineteen से डिवाइड करेंगे। सो we get, यहाँ पे आपको मिलेगा वन पॉइंट सिक्स यानी eighty one upon three point two, और इसको अगर हम सॉल्व करते हैं it is equal to ten raise to the power two आएगा ईवी। ओके, तो इसको कैलकुलेट करने के बाद में we get twenty five point thirty one, मैंने ये निकाल के रखा है इसलिए डायरेक्ट आपको आंसर बता रही हूँ ईवी। और अगर हमको के ई वी में निकालना है ना इसको, तो ten raise to the power three kilo में three ten raise to the power three चाहिए। सो we get, अगर इसको ten raise to the power three करना है तो वी यहाँ पे हम डेसिमल पॉइंट को एडजस्ट करेंगे into ten raise to the power three, सो ई वी सो अब ये ten raise to the power three को क्या लिखेंगे? किलो में कन्वर्ट करेंगे, kilo E V okay K E V ये हमको वैल्यू मिली है एनर्जी की ओके तो इजी था आपको अगर फॉर्मूले लर्न होते हैं तो आप इजीली इसको सॉल्व कर सकते हो, ठीक है? नेक्स्ट हम प्रॉब्लम को देखेंगे। Problem number five an alpha particle alpha particle the nucleus of helium atom alpha particle bracket में दिया है the nucleus of helium atom with charge plus two उसका चार्ज कितना है? Plus two is accelerated and moves in a vacuum tube with kinetic energy 10 mega EV okay तो अब Q की वैल्यू दी है charge it is equal to कितना दिया है? Plus two okay plus two E इतना है। यानी it is equal to plus two into one point six charge on electron कितना रहता है? One point six into ten raise to the power minus nineteen coulomb. Okay it moves in a vacuum tube with kinetic energy ten M E V mega electron volt. Kinetic energy की वैल्यू दी है it is ten M E V इसको कन्वर्ट करेंगे हम ten into ten raise to the power six E V okay अब ये हो गया ten raise to the power ten into ten raise to the power six E V में है, इसको जूल में कन्वर्ट करना पड़ेगा। जूल में कैसा कन्वर्ट करेंगे? Ten into ten raise to the power six और इसको अगर जूल में कन्वर्ट करना है, one E V is equal to one point six into ten raise to the power minus nineteen joule, ये आपको मालूम है। तो यहाँ पे one point six into ten raise to the power minus nineteen joule से इसको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। So it is ten raise to the power ये हो गया सेवन, सेवन और माइनस नाइनटीन, यानी it becomes minus twelve. So we get one point six into ten raise to the power minus twelve joule. Okay, तो ये काइनेटिक एनर्जी की वैल्यू ये है हमारी काइनेटिक एनर्जी की वैल्यू हमको मिली है one point six into ten raise to power minus twelve joule. अब आगे पढ़ते हैं, it passes through uniform magnetic field of one point eight eighty eight tesla. अब वो पास कैसे, अल्फा पार्टिकल किससे पास हो रहा है, तो मैग्नेट यहाँ पे यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड है बी गिवन है one point eighty eight tesla value है। Okay, And traces a circular path. Circular path trace कर रहा है, उसकी रेडियस दी है, radius of circular path is R is equal to 24.6 centimetre. समझ में आया? अल्फा पार्टिकल मूव हो रहा है वैक्यूम ट्यूब से, उसकी काइनेटिक एनर्जी दी है और वो पास हो रहा है मैग्नेटिक फील्ड से, उसकी वैल्यू दी है 1.88 टेस्ला। तो पास होते हैं, होते समय वो सर्कुलर पाथ से ट्रेस कर रहा है, सर्कुलर पाथ बना रहा है जिसकी रेडियस 24.6 सेंटीमीटर है। तो हमको क्या निकालना है? Obtain the mass of alpha particle. We have to calculate mass of alpha particle. M की वैल्यू हमको कैलकुलेट करनी है, मास ऑफ अल्फा पार्टिकल हमको कैलकुलेट करना है। ओके, अब यहाँ पे आर की वैल्यू 24.6 सेंटीमीटर दी है तो इसको मीटर में कन्वर्ट कर लेते हैं, 24.6 into ten raise to the power minus two metre. तो एम की वैल्यू हमको निकालनी है। काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला जो है उसमें एम भी है, बी भी है, आर भी है, वो फॉर्मूला हमको लेना है। Kinetic energy K E is equal to Q square B square R square upon twice M. सबकी वैल्यूज़ हम ऐड करेंगे। काइनेटिक एनर्जी गिवन है कि क्या है वैल्यू, हमने निकाली है 1.6 into ten raise to power minus twelve joule. तो यानी मैं यहाँ पे लिखती हूँ 1.6 into ten raise to the power minus twelve, it is equal to Q की क्यू स्क्वायर, क्यू स्क्वायर कितना है, ये है यहाँ पे ऊपर देखो, वो यानी it is 3.2 into ten raise to the power minus nineteen coulomb है क्यू। तो इसको हम क्यू स्क्वायर चाहिए 3.2 into ten raise to the power minus nineteen क्या square, okay, into B square चाहिए। बी की वैल्यू है 1.88 स्क्वायर, 1.88 उसका स्क्वायर, आर स्क्वायर, आर स्क्वायर है, आर, आर की वैल्यू है 24.6 into ten raise to the power minus two का square divided by two into M. Okay, ये एम ही हमको कैलकुलेट करना है। तो एम की वैल्यू हम निकालेंगे तो हमारे पास में इक्वेशन क्या बनता है फिर, m is equal to, अब ये यहाँ चला जाएगा नीचे टू इंटू, देखो एक मिनट, नीचे टू इंटू ये 1.6 यहाँ पे आ जाएगा, m यहाँ पे चला जाएगा, तो we get two into one point six into ten raise to the power minus twelve आ जाएगा। ऊपर ऊपर के सभी टेन के पावर्स को हम बाहर निकालते हैं। Ten raise to the power minus nineteen into two is minus thirty eight, इसको माइनस थर्टी एट कर लेते हैं। Then one point eighty eight square और ये भी ten raise to the power minus four, ten के पावर को बाहर निकालते हैं, बाकी वैसे ही लिख लेते हैं। Three point two into three point two का square into ten raise to the power minus thirty eight हो जाएगा। नाइनटीन का स्क्वायर यानी nineteen into one point eighty eight का स्क्वायर, then है twenty four point six square into ten raise to the power minus four. Okay, ये मिल जाता है। फिर इसको सॉल्व करेंगे, it is three point two into ten raise to the power minus thirty eight into one point eighty eight का square into twenty four point six का square into ten raise to the power, इसको अगर सॉल्व करते तो ये माइनस फोर और ये ten raise to the power twelve ऊपर चला जाएगा, it becomes ten raise to the power, यहाँ पे एक थ्री पॉइंट टू, ये जो है two into one point six, it is three point two ना, तो इससे कैंसिल हो जाता है, तो ये स्क्वायर जो है ये थ्री पॉइंट टू का स्क्वायर ये कैंसिल हो जाएगा ये टर्म से। ओके, तो it becomes ten raise to the power minus four into ten raise to the power plus twelve. Okay, तो इसको अगर हम सॉल्व करते हैं, इसका कैलकुलेशन मल्टीप्लिकेशन करते हैं तो we get, आप करो, मैंने निकाल के रखा है answer six point eight four four into ten raise to the power, it becomes minus twenty seven K G, K G में आंसर है। ओके, तो this is the mass of the electron, ये mass of alpha particle, sorry this is the mass of alpha particle. Okay, easy था ये, सिर्फ कैलकुलेशंस ज़्यादा है। ठीक है, तो नेक्स्ट हम आ, देखते हैं प्रॉब्लम नंबर सिक्स को देखेंगे। सिक्स प्रॉब्लम में क्या क्या दिया है देखेंगे। Two wires shown in the figure are connected in a series circuit. देखो ये फिगर है, दो वायर है, ये टू वायर है। अब ये कनेक्टेड कैसे किए हैं, सीरीज़ में, यानी एक होने के बाद में एक सर्किट में सीरीज़ में कनेक्ट किया है। And same amount of current of ten ampere passes through both, दोनों में से सेम सेम Current पास हो रहा है। सपोज फर्स्ट वायर का Current है I one, second wire का Current है आई टू, तो दोनों में सेम अमाउंट का Current पास हो रहा है, it is ten ampere. Okay, अब आगे का पढ़ते हैं।
Passes through both but in opposite direction. दोनों कैसा है, सेम तो है but directions are opposite. Okay, तो यहाँ पे हम आ, अभी डायरेक्शन के लिए माइनस साइन रहती है तो नहीं देंगे, तो यहाँ से आपको एरो दिखाई दे रहा है, दोनों में से करंट फ्लो हो रहा है। सपोज I है वो दोनों I, I one is equal to I two is equal to I, it is equal to ten ampere. Okay, then next क्या है, दोनों इक्वल है बट अपोजिट है, ठीक है। अब सेपरेशन है दोनों में, दो वायर में सेपरेशन है। देखो separation between the two wire is eight millimetre. दो वायर में जो सेपरेशन है जिसका डिस्टेंस है एट मिलीमीटर, तो डिस्टेंस है ये एट क्या है, एट मिलीमीटर इतना डिस्टेंस है। It is equal to eight into ten raise to the power minus three metre. Okay, ये हो गया। अब आगे पढ़ेंगे। The length A B is S is equal to twenty two centimetre. A और ए और बी की जो लेंथ है वो ट्वेंटी टू सेंटीमीटर है। ओके, तो लेंथ एल लिखते हैं, it is twenty two centimetre. ठीक है, तो मीटर में कन्वर्ट करेंगे twenty two into ten raise to the power minus two metre. ठीक है, then पढ़ते हैं obtain the direction and magnitude of magnetic field due to current in the wire two. Wire two में हमको मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन और मैग्नीट्यूड निकालनी है on the section A B of the wire one. अब सिर्फ ए बी जो सेक्शन है इतना ही 22 सेंटीमीटर वाला उतना ही हम कंसिडर करेंगे। तो इसके इंडक्शन से जो अब तैयार हो गया मैग्नेटिक फील्ड, तो ये हमको निकालना है उसकी magnitude and direction of magnet magnetic field for wire two के लिए निकालना है। ओके, और क्या निकालना है, बी को भी निकालना है, बी यानी वायर टू के बी को निकालना है। ओके, then पढ़ते हैं obtain the magnitude and direction of the force on wire one. तो उसकी वजह से जो फोर्स है वायर वन पे, F force on wire one, B for two के लिए निकालना है और एफ फॉर वायर वन। ठीक है, ये समझ में आया। देखो बी किसका निकालना है एक बार पढ़ लेते हैं। Obtain the direction and magnitude of magnetic field due to current in wire two, sorry wire two on the section A B section पे जो वायर वन का ए बी सेक्शन है ना, उस वायर टू के वजह से जो मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट हो रहा है, ये वायर टू के वजह से जो मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट हो रहा है वायर वन के इतने ही सेक्शन को कंसिडर करना है ए बी। ठीक है, तो ये वायर वन का ए बी ही निकालना है, ए बी सेक्शन में निकालना है।
ठीक है, magnetic magnitude of magnetic field को निकालना है। Okay, and obtain the magnitude and direction of the force on wire one. Wire one पे जो फोर्स है उसके मैग्नीट्यूड एंड डायरेक्शन निकालना है। गिवन दिया है mu zero is equal to four pi into ten raise to the power minus seven tesla, ठीक है, टी टेस्ला मीटर। तो ये इसको अब हम निक-, हमको निकालना है। तो इसके लिए फॉर्मूला अब ये गिवन है, बी को बी म्यू ज़ीरो गिवन है, तो बी का formula in terms of I mu zero है क्या हमारे पास में? Yes, B is equal to mu zero I upon two pi R, इसको हम कंसिडर करेंगे। अब म्यू ज़ीरो की वैल्यू तो दी है four pi into ten raise to the power minus seven और आई की value is ten ampere, okay, two pi ऐसा लिखेंगे। आर की वैल्यू गिवन है, आर यानी क्या है अगेन, ये है रेडियस, यानी ये डिस्टेंस लेना पड़ेगा हमको डी, ठीक है, तो एट लेना पड़ेगा, अ, eight into ten raise to the power minus three, okay. तो इसको अगर हम कैलकुलेट करते हैं, टू टू ज़ा टू वन ज़ा टू, टू फोर ज़ा वन बाय फोर, यानी ज़ीरो पॉइंट ट्वेंटी फाइव आएगा। ये वन बाय फोर हो जाता ना, तो ज़ीरो पॉइंट ट्वेंटी फाइव ये minus seven plus one minus six minus six plus three, यानी it is ten raise to the power minus three. So here we get two point five into ten raise to the power minus four tesla. Okay, this is the value of B, this is the magnitude of B. अब आपको प्रॉब्लम में दिया है कि what is the direction, तो direction, uh, direction of B, direction के लिए हम कौन सा रूल यूज़ करते हैं, तो right hand thumb rule. Right hand thumb rule क्या है राइट हैंड थंब रूल? तो direction of magnetic field due to current in wire two, अब वायर टू के करंट के वजह से जो डायरेक्शन है on section A B of wire one is into the plane of the paper. कैसा है? Is in to direction कैसे है? Is into the plane of paper. करके देखो राइट हैंड थंब रूल से। ओके, तो ये हो गया हमारा डायरेक्शन। कैसा है direction? Is into the plane of the paper. ठीक है, अब फोर्स को निकालना है हमको। फोर्स के लिए अब हमारे पास में क्या फॉर्मूला है उसको देखेंगे। अब गिवन आपको दिखाई दे रहा है, आप रिकॉल करना है गिवन को देख के क्या है formula. Mu zero I one I two upon two pi D into L. ये फॉर्मूला हम, से हम एफ की वैल्यू निकालेंगे। F is equal to Mu zero I one I two upon two pi D into L. This is the formula for force. Force, इसके वजह से जो फोर्स क्रिएट होता है ए बी पे वो हमको निकालना है। तो अब म्यू ज़ीरो को वैल्यू हमारे पास में है four into four pi into ten raise to power minus seven और I one I to दोनों की वैल्यू कितनी है, टेन है, क्यों टेन, ओके। तो ये हो गया। और ये नीचे two into two into pi और डी की वैल्यू है हमारे पास में, it is eight into ten raise to the power minus three metre, eight into ten raise to the power minus three. इसको सॉल्व करेंगे तो it becomes, uh, ten raise to the power minus seven into ten means it is equal to ten raise to the power minus six, minus six और I one I two is equal to I है ना, तो इसीलिए हम ऐसा लिखेंगे। तो ये पाई पाई कैंसिल, टू वन ज़ा टू, टू टू ज़ा, टू वन ज़ा टू, टू फोर ज़ा, नहीं एक minute, mu zero I one I two है ना, I one I to, तो आई, आई टू की वैल्यू रह, लिखनी बाकी रह गई, टेन आएगा यहाँ पे, तो it becomes one by four means again it is zero point twenty five into L की वैल्यू है, एल की वैल्यू यहाँ पे लिखनी रह गई है मेरी, तो ये इसको मैं कैंसिल कर देती हूँ, नए इसमें लिखती हूँ, ये जाने दीजिए, sorry. Four pi into ten raise to power minus seven, mu zero की वैल्यू, I one की वैल्यू है टेन, आई टू की वैल्यू है टेन और डिवाइडेड बाय टू पाई, डी की वैल्यू है eight into ten raise to the power minus three और एल की वैल्यू है twenty two into ten raise to the power minus two, okay. तो distance between the, uh, two wires है ना, एल एन ए, ठीक है। तो ये कैंसिल हो गया, ये टू वन ज़ा टू, टू फोर ज़ा वन बाय फोर, यानी वन बाय फोर यानी zero point twenty five into, इसको अगर सॉल्व करते ये हो गया टेन स्क्वायर, टेन स्क्वायर यानी ये ten raise to power minus five, minus five और ये ऊपर आने के बाद में we get ten raise to the power ये भी है और ये ten raise to the power two, इसको भी यूज़ करेंगे तो it becomes twenty two, यानी ten raise to the power minus seven है, प्लस टू है, माइनस टू है, प्लस थ्री है, तो it is equal to five point five. इसको अगर कैलकुलेट किया मैंने five point five into ten raise to the power minus four आ जाएगा न्यूटन, ठीक है। तो ये this is the magnitude of force, F की वैल्यू मिल गई है। और डायरेक्शन ऑफ डायरेक्शन कैसे निकाल लेते हैं, direction of F is by Fleming's left hand rule, Fleming's Left hand rule left hand rule से हम एफ़ की डायरेक्शंस को निकालेंगे और ये फोर्स कैसा है? It is leftward of देखो लेफ़्ट हैंड रूल यूज़ करो तो फोर्स कैसा मिलेगा हमको? फोर्स is force repulsive है क्योंकि अपोजिट है रिपल्सिव है that is in leftward leftward में है ऑफ़ वायर वन ओके तो ये डायरेक्शन कहाँ से निकाली? फ्लेमिंग्स लेफ़्ट हैंड रूल से ये डायरेक्शन निकालनी है। ठीक है? तो समझ में आया? तो मेरे साथ ये प्रॉब्लम्स आप आज हमने फाइव मैग्नेटिज्म के प्रॉब्लम देखे। तो नेक्स्ट लेक्चर में बाकी के हम करेंगे न्यूमेरिकल्स ओके तब तक के लिए bye have a good nice day thank you.